उदाहरण 24, 66 की पावर 1/3 का सन्निकटन ज्ञात करने के लिए अवकलज का प्रयोग कीजिए। यहां हमें इस रूप में यह प्रश्न मिला है, y बराबर x की पावर 1/3। ये हमें मानना होगा क्योंकि हमें एक संख्या है उसकी पावर 1/3 ज्ञात करना है। तो हमने इसको किस रूप में मान लिया, y बराबर है x की पावर 1/3। Dy by dx कितना हो जाएगा, dy by dx बराबर हो जाएगा 1/3 इंटू x की पावर 1/3 माइनस 1, क्योंकि x की पावर n का अवकलन n x की पावर n minus 1 होता है। सरल कर लेते हैं तो ये मान हो जाएगा 1/3 इंटू x की पावर 2/3। ये मान हो गया 1/3 माइनस 1 माइनस 2/3। जब घातांक के नियम से हम इसको धनात्मक करेंगे घात को, तो ये हो जाएगा x की पावर 2/3, यहां नीचे आ जाएगा, हर में आ जाएगा। अब देखो x हम कौन सी संख्या लें जबकि हमें उसका घात 1/3 ज्ञात हो, तो स्पष्ट है कि वो 64 है। तो हमने x बराबर ले लिया 64, क्योंकि 64 की पावर 1/3, 64 का घनमूल हमें ज्ञात है, वो 4 के बराबर होता है। तो हमने x ले लिया 64। अब 66 बनाने के लिए हमें डेल्टा x कितना लेना पड़ेगा, डेल्टा x लेना पड़ेगा 2, ताकि x plus delta x हमें 66 मिल जाए। 64 और 2 66। तो हमने x तो ले लिया 64, 64 इसलिए लिया क्योंकि हमें 64 की घात 1/3 ज्ञात है। 66 बनाने के लिए जो x में त्रुटि है डेल्टा x, वो हमें 2 लेनी पड़ेगी। तो इस प्रकार हमने x plus delta x 66 प्राप्त कर लिया। अब यहां हमको x का मान कितना रखना है, 64 रखना है। तो ये मान कितना हो जाएगा 1/3 64 की पावर 2/3। सरल कर लेते हैं इसको। 64 कितना होता है, 4 की पावर 3, 1/3 इंटू 4 की पावर 3 की पावर 2/3। 3 से 3 कैंसिल हो जाएगा, घातें गुणा होंगी, कैंसिल हो गया, तो ये हो गया 1/3 इंटू 4 की पावर 2, अर्थात मान हो गया 1/3 इंटू 16 1/48, ये हम प्राप्त करते हैं। अब सन्निकटन मान ज्ञात करने के लिए, अप्रोक्सीमेट वैल्यू ज्ञात करने के लिए हमारा सूत्र क्या है? डेल्टा y बराबर होता है dy by dx into delta x। ये हमारा सूत्र है। dy by dx हमें पता है 1/48, डेल्टा x हमें ज्ञात है 2, मान रख दिया तो dy by dx तो रख दिया 1/48, डेल्टा x हमारा है 2, मान कितना आ गया 1/24। अर्थात जो y में त्रुटि है, डेल्टा y है, वो 1/24 के बराबर है। अब यदि हम x में त्रुटि करें डेल्टा x, तो y में त्रुटि डेल्टा y होती है, तो y plus delta y बराबर हो गया x plus delta x की power 1/3। x plus delta x 66 है, तो 66 की पावर 1/3 बराबर हो गया y। y हमारा कितना है? x की पावर 1/3, x की पावर 1/3 अर्थात 64 की पावर 1/3, जो कि कितना होता है 4, प्लस डेल्टा y हमने कैलकुलेट कर लिया है 1/24, ये हमारा मान आ गया। 1/24 को हम सरल कर लेते हैं। 1/24 बराबर होता है 0.416, तो ये मान हो जाएगा, this implies 4 plus 0.0416, ये हो गया 66 की पावर 1/3 का मान। इसलिए 66 की पावर 1/3 बराबर हो गया 4.0416। ये सन्निकटन मान होगा।